लोटस टेम्पल दिल्ली, भारत में स्थित है, एक बहाई उपासना स्थल है जिसे दिसंबर 1986 में समर्पित किया गया था। फूलों जैसी आकृति के लिए उल्लेखनीय, यह शहर में एक प्रमुख आकर्षण बन गया है। अन्य सभी बहाई पूजा स्थलों की तरह लोटस टेम्पल सभी के लिए खुला है, धर्म या किसी अन्य योग्यता की परवाह किए बिना। यह इमारत 27 फ्री-स्टैंडिंग मार्बल-क्लैड पंखुड़ियों से बनी है, जो नौ भुजाओं को बनाने के लिए तीन के समूहों में व्यवस्थित है, जिसमें नौ दरवाजे 34 मीटर से अधिक की ऊंचाई और 1,300 लोगों की क्षमता वाले केंद्रीय हॉल में खुलते हैं। लोटस टेम्पल ने कई वास्तुशिल्प पुरस्कार जीते हैं और कई समाचार पत्रों और पत्रिका लेखों में चित्रित किया गया है। इतिहास लोटस टेम्पल के वास्तुकार एक ईरानी फ़रीबोर्ज़ सहबा थे जो कनाडा में कुछ साल रहने के बाद अब कैलिफोर्निया के ला जोला में रहते हैं। लोटस टेम्पल को डिजाइन करने के लिए 1976 में उनसे संपर्क किया गया था और बाद में उन्होंने इसके निर्माण का निरीक्षण किया। 18 महीने के दौरान यूके की फर्म फ्लिंट एंड नील द्वारा संरचनात्मक डिजाइन किया गया था और निर्माण लार्सन एंड टुब्रो लिमिटेड के ईसीसी कंस्ट्रक्शन ग्रुप द्वारा किया गया था 10 डॉलर मिलियन की लागत से। धन का प्रमुख हिस्सा खरीदने के लिए आवश्यक था। यह भूमि हैदराबाद, सिंध, पाकिस्तान के अर्देशिर रुस्तमपुर द्वारा दान की गई थी, जिनकी इच्छा थी कि उनकी पूरी जीवन बचत इस उद्देश्य के लिए जाएगी। निर्माण बजट के एक हिस्से को बचाया गया और स्वदेशी पौधों और फूलों का अध्ययन करने के लिए एक ग्रीनहाउस का निर्माण किया गया जो साइट पर उपयोग के लिए उपयुक्त होगा। रुहैया खानम ने 17 अक्टूबर 1977 को लोटस टेम्पल के लिए आधारशिला रखी और 24 दिसंबर 1986 को मंदिर को समर्पित किया। समर्पण के लिए 107 देशों के 8000 बहाइयों का जमावड़ा था, जिसमें भारत के 22 प्रांतों के लगभग 4000 बहाई शामिल थे। मंदिर को 1 जनवरी उन्नीस सौ सतासी को जनता के लिए खोल दिया गया था और उस दिन 10,000 से अधिक लोगों ने दर्शन किए थे। पूजा बहाई आस्था सिखाती है कि एक बहाई पूजा घर सभी धर्मों के लोगों के इकट्ठा होने, चिंतन करने और पूजा करने के लिए एक स्थान होना चाहिए। धार्मिक पृष्ठभूमि, लिंग या अन्य भेदों के बावजूद कोई भी लोटस मंदिर में प्रवेश कर सकता है, जैसा कि सभी बहाइयों के साथ होता है। पूजा के घर न केवल बहाई धर्म बल्कि अन्य धर्मों के पवित्र लेखन को भाषा की परवाह किए बिना पढ़ा और या जप किया जा सकता है। दूसरी ओर अशास्त्रीय ग्रंथों को पढ़ना वर्जित है, जैसा कि उपदेश देना या व्याख्यान देना या धन उगाहना है। वाचनों और प्रार्थनाओं की संगीतमय प्रस्तुतियां गाना बजाने वालों द्वारा गाई जा सकती हैं, लेकिन अंदर कोई वाद्य यंत्र नहीं बजाया जा सकता है। पूजा सेवाओं के लिए कोई निर्धारित पैटर्न नहीं है और अनुष्ठानिक समारोहों की अनुमति नहीं है।
संरचना आंतरिक दृश्य मंदिर के शीर्ष पर स्थापित महानतम नाम के प्रतीक का आंतरिक दृश्य। लोटस टेम्पल सहित सभी बहाई पूजा घर कुछ वास्तुशिल्प तत्वों को साझा करते हैं, जिनमें से कुछ बहाई धर्म ग्रंथ द्वारा निर्दिष्ट हैं। धर्म के संस्थापक के पुत्र अब्दुल बहा ने लिखा है कि बहाई पूजाघर नौ तरफा और गोलाकार होना चाहिए। हालाँकि सभी वर्तमान बहाई पूजा घरों में एक गुंबद है, इसे मंदिर का एक अनिवार्य हिस्सा नहीं माना जाता है। उनकी वास्तुकला। बहाई धर्मग्रंथ में यह भी कहा गया है कि पूजा के घर के भीतर कोई चित्र, मूर्ति या चित्र प्रदर्शित नहीं किया जाना चाहिए और किसी भी मंच या वेदियों को एक वास्तुशिल्प विशेषता के रूप में शामिल नहीं किया जाना चाहिए। पाठक साधारण पोर्टेबल व्याख्यान स्टैंड के पीछे खड़े हो सकते हैं। कमल के फूल से प्रेरित होकर नई दिल्ली में पूजा घर के लिए डिजाइन 27 मुक्त खड़े संगमरमर से ढकी पंखुड़ियों से बना है, जो नौ भुजाओं को बनाने के लिए तीन के समूहों में व्यवस्थित है। मंदिर के आकार में प्रतीकात्मक और अंतर धार्मिक है महत्व क्योंकि कमल अक्सर हिंदू देवी लक्ष्मी के साथ जुड़ा हुआ है। लोटस मंदिर के नौ दरवाजे चौंतीस दशमलव तीन मीटर ऊंचे एक केंद्रीय हॉल में खुलते हैं, जिसमें 1300 लोग बैठ सकते हैं और सभी में 2500 लोग बैठ सकते हैं। मंदिर का व्यास है 70 मीटर की। पूजा घर की सतह ग्रीस में पेंटेली पर्वत से सफ़ेद संगमरमर से बना है। वही संगमरमर कई प्राचीन स्मारकों के निर्माण में उपयोग किया जाता है। पार्थेनन सहित और अन्य बहाई इमारतें इसके आसपास के नौ तालाबों और उद्यानों के साथ लोटस टेम्पल की संपत्ति में 26 एकड़ 105 शून्य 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 वर्ग मीटर दस दशमलव पाँच हेक्टेयर शामिल है। मंदिर के बगल में एक शैक्षिकी केंद्र 2017 में स्थापित किया गया था। Opening square bracket. Lotus temple Okhla NSIC के पास स्थित है और कालकाजी मंदिर मेट्रो स्टेशन सिर्फ 500 मीटर की दूरी पर है। 22 यह नई दिल्ली, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के बहापुर गांव में नेहरू प्लेस के पास है। 22 मंदिर के 500 किलोवाट किलोवाट के कुल बिजली उपयोग में से 120 किलोवाट भवन पर सौर पैनलों द्वारा उत्पन्न सौर ऊर्जा द्वारा प्रदान किया जाता है। इससे मंदिर को प्रति माह एक लाख बीस हजार रुपये की बचत होती है। यह दिल्ली में उपयोग करने वाला पहला मंदिर है। सौर ऊर्जा, जैसा कि ताजमहल जैसे अन्य पत्थर के स्मारकों के साथ होता है, भारत में वायु प्रदूषण के कारण लोटस टेम्पल बदरंग होता जा रहा है। विशेष रूप से अन्य स्रोतों के अलावा वाहनों और शहर में निर्माण से होने वाले प्रदूषण के कारण सफ़ेद संगमरमर ग्रे और पीला हो रहा है। 25 आगंतुकों सीएनएन के रिपोर्टर मनप्रीत बराड़ के अनुसार 2001 के अंत तक लोटस टेम्पल ने 70 मिलियन से अधिक आगंतुकों को आकर्षित किया था। यूनेस्को में भारत के स्थायी प्रतिनिधिमंडल ने कहा कि लोटस टेम्पल को अप्रैल 2014 तक 100 मिलियन से अधिक आगंतुक मिले थे।
कुछ हिंदू पवित्र दिनों में सौ शून्य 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 से अधिक आगंतुकों के साथ लोटस मंदिर विभिन्न धर्मों के लोगों के लिए एक प्रमुख आकर्षण बन गया है। सालाना आगंतुकों की संख्या का अनुमान 2.5 मिलियन से 5 मिलियन तक है। सीएनएन के बराड़ ने 2001 में कहा था कि यह दुनिया में सबसे अधिक देखी जाने वाली इमारत थी। लोटस टेम्पल को अक्सर दिल्ली के प्रमुख पर्यटक आकर्षणों में से एक के रूप में सूचीबद्ध किया जाता है। लोटस टेम्पल के आसपास के नौ तालाबों में से एक मंदिर ने पेशेवर वास्तुकला, ललित कला, धार्मिक, सरकारी और अन्य स्थानों पर व्यापक रूप से ध्यान आकर्षित किया है। पुरस्कार उन्नीस सौ सतासी बहाई हाउस ऑफ वर्शिप के वास्तुकार फ़रीबोर्ज़ सहबा को धार्मिक कला और वास्तुकला में उत्कृष्टता के लिए यूके स्थित इंस्टीट्यूशन ऑफ स्ट्रक्चरल इंजीनियर्स द्वारा एक इमारत का निर्माण करने के लिए एक फूल की सुंदरता का अनुकरण करने और इतनी आकर्षक के लिए पुरस्कार प्रदान किया गया था। इसका दृश्य प्रभाव सत्ताईस। उन्नीस सौ सतासी the Interfaith Forum on Religion, Art and Architecture, affiliate of the American Institute of Architects, Washington DC ने बहाई हाउस के डिजाइन के लिए फ़रीबोर्ज़ सहबा को उन्नीस सौ सतासी में धार्मिक कला और वास्तुकला में उत्कृष्टता के लिए अपना पहला सम्मान पुरस्कार दिया। नई दिल्ली के पास पूजा की। आठ। उन्नीस सौ अट्ठासी नॉर्थ अमेरिका की इल्यूमिनेटिंग इंजीनियरिंग सोसाइटी ने बीसवीं शताब्दी के ताजमहल के लिए आउटडोर प्रकाश व्यवस्था के लिए पॉल वाटरबरी विशेष प्रशस्ति पत्र प्रदान किया। बाईस। उन्नीस सौ नवासी में मंदिर को ठोस संरचना में उत्कृष्टता के लिए अमेरिकी कंक्रीट संस्थान के महाराष्ट्र भारत अध्याय से एक पुरस्कार मिला। आठ। एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका का उन्नीस सौ चौरानवे का संस्करण इसके आर्किटेक्चर खंड में मंदिर को उस समय की एक उत्कृष्ट उपलब्धि के रूप में मान्यता देता है। आठ। 2000 आर्किटेक्चरल सोसाइटी ऑफ चाइना बीसवीं शताब्दी के सौ प्रामाणिक कार्यों में से एक के रूप में वर्ल्ड आर्किटेक्चर एक नौ शून्य शून्य दो शून्य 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 ए क्रिटिकल मोज़ेक वॉल्यूम आठ दक्षिण एशिया में। 2000 वियना ऑस्ट्रिया में स्थित ग्लोबार्ट अकादमी ने अपना ग्लोबार्ट अकादमी 2000 पुरस्कार लोटस टेम्पल के वास्तुकार फ़रीबोर्ज़ सहबा को बीसवीं सदी के इस ताजमहल की सेवाओं को बढ़ावा देने के लिए प्रदान किया। सभी देशों, धर्मों और सामाजिक स्तरों के लोगों की एकता और सद्भाव दुनिया भर में किसी भी अन्य स्थापत्य स्मारक से नायाब। प्रकाशनों बहाई उपासना गृह में उद्यान बहाई उपासना गृह में सूचना केंद्र। सामग्री 2003 तक बहाई वर्ल्ड सेंटर लाइब्रेरी ने 500 से अधिक प्रकाशनों को संग्रहित किया था, जो लोटस टेम्पल पर लेखों, वास्तुकार के साथ साक्षात्कार और संरचना की प्रशंसा करने वाले लेखन के रूप में जानकारी देते थे। निम्नलिखित लेखों के प्रकाशनों के प्रमुख उदाहरण हैं मंदिर पर कालानुक्रमिक रूप से सूचीबद्ध और उद्धृत उद्धरण। प्रोग्रेसिव आर्किटेक्चर फरवरी उन्नीस और दिसंबर उन्नीस सौ सतासी। आर्किटेक्चर, सितंबर उन्नीस सौ सतासी, स्ट्रक्चरल इंजीनियर, वार्षिक यूके जर्नल, दिसंबर उन्नीस सौ सतासी। एनसाइक्लोपीडिया ईरानिका, उन्नीस सौ नवासी, world architecture, a critical mosaic एक नौ शून्य शून्य दो शून्य शून्य शून्य, केनेथ फ्रैम्पटन द्वारा, वॉल्यूम आठ, दो हज़ार, महान सुंदरता का एक पावर आइकन। शहर का एक आयात प्रतीक। एक्चुअलिट डेस रिलीजियंस, फ्रांच पत्रिका, फॉल 2000 का विशेष संस्करण जिसका शीर्षक है लेस रिलीजन्स एट लेउस शेफ डी ओवरेस, धर्म और उनकी उत्कृष्ट कृतियाँ, चार पेज का लेख। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स 2001, वॉलपेपर, अक्टूबर 2002, lighting design application volume 19, number 6, illuminating engineering society of North America twentieth century का ताजमहल, फेथ एंड फॉर्म, धर्म, कला और वास्तुकला पर इंटरफेथ फोरम का journal, American Institute of Architects का एक सहयोगी, वॉल्यूम 21, डिजाइन, निर्माण और अभिव्यक्तियों की उपयुक्तता का एक असाधारण उपलब्धि, बीबीसी ट्रैवल 2016, दुनिया के सबसे खूबसूरत पूजा स्थल।